नमस्ते। लोटा पार्टी नहीं है ये, जो है ये नस्य के लिए नाक की हमें बहुत ही केयर करनी है। नासा ही शीर्षो द्वार, इस तरह का वाक्य है। मतलब क्या कि हमारा जो सिर है, पूरा मस्तिष्क, उसके द्वार रूप ये नाक है, यहाँ से ही प्रवेश है, इधर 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 कहीं से प्रवेश नहीं। तो ये जो है, इसलिए इसकी केयर करने से दिमाग अच्छा रहता है, ता, ताज़ा रहता है, स्मृति बढ़ती है। लेकिन सबसे आपके लिए एकदम महत्व का है, नींद बहुत अच्छी आती है और जब चाहे तब सो सकते हो और चाहे तब उठ सकते हो। ये जो है एक बड़ी सिद्धि होती है। और जैसे नींद पूरी हो गई ना तो फ्रेश जागृत होते हो, नहीं तो रात को पलटी बदलते बदलते टीवी देखेंगे, पुस्तक पढ़ेंगे, नींद नहीं आ रही, नींद नहीं, गोली खाएंगे, नींद नहीं, ऐसा होगा तो वो आदमी इम्यूनिटी खो बैठेगा। और जिसको नींद अच्छी आती है उसकी ताकत अच्छी रहती है। तो ये नाक के लिए एक तो क्या है, नाक है वो हमारे बाकी के मस्तिष्क में गया तो बाकी के जो, जो इंद्रियां हैं और बाकी के सब जो शरीर के व्यवहार है वो अच्छे चलते हैं। और नाक से मैंने एक बार ऐसे भी कहा था कि ये नस्यस्यान घृत जो है, ये, ये घी है एक प्रकार का, इसको थोड़ा गुनगुने पानी में रख के उसको ड्रॉप नाक में डालते हैं। तो ये जब हम करते हैं, ऐसे आप घरेलू बात कर रहा हूँ, तो ये सादा घी जो होता है, सादा मतलब आयुर्वेदिक घी, गाय का घी हो, उसको 110 डिग्री तक गर्म किया हो, दही जमाया हो, मलाई निकाल के दही जमाया हो, उसको मंथन करके मक्खन और बाद में उबाल के बिना जलाए घी, और अंदर पानी भी नहीं रहना चाहिए। ये जो घी है वो बहुत ही अच्छा घी, ये हम लोग सब ये भारत में ये घी चलता था। हम अभी प-, परंपरा के पीछे है कि लाइए फिर एक बार हम जीवन पद्धति अपनी जो वैदिक है वो अपनाएं, उसके लिए काम भी कर रहे हैं। तो ये जीवन पद्धति में ये घी था, फिर आया डालडा और उसके बाद आ गया ये सब बनावटी घी, कच्चा फैट है वो। तो ये जो घी है उसके दो दो बूंद रात को नाक में डालते हैं तो भी अच्छा काम होता है। तो ये नींद अच्छी आएगी, साथ साथ में स्मृति अच्छी आएगी और फेस भी अच्छा रहता है। तो मैंने कहा कि आँखों की भी रोशनी बढ़ती है, तो नंबर उतर गए लोगों के, ऐसे लोग बताते ले जाते हैं नाक के लिए। और यहाँ एक फिर संस्था थी, वो लोग तो सबको जो ऐसे आँखों की बीमारी ट्रीट करने वाले थे, 100-200 लेके सबको ये देते थे और इसमें आता था। कहने का मतलब क्या है, ऐसा ये नाक का महत्व है, नाक को ठीक रखना। आजकल तो अभी दिन में चार-चार बार स्टीम लेने के लिए बोला। स्टीम का मतलब क्या है, पानी उबाल के लिए रखना और ऐसे ना हो कि आप वो नीचे जो उबालने के लिए अग्नि है उसके साथ कुछ तकलीफ में आ जाए। ठीक ढंग से ये करना, ऐसे बराबर रख के कोई गड़बड़ ना हो। और जहाँ उबलता है पानी उसके ऊपर ऐसे टुआल रख के अपने फेस पर से जाने दो, वो जो स्टीम आती है वो। और ये जो पानी उबलता है तब इसके अंदर ये अजवाइन जो है इसको थोड़ा पीस के अंदर डालिए, थोड़ा सा अजवाइन जैसे इतना इतना डालिए। और ये जो हमारे लेमन ग्रास है वो भी थोड़ा धो के अंदर डाल दीजिए। ये तुलसी भी अंदर डालते हैं, ये इसलिए तुलसी, लेमन ग्रास और अजवाइन, इसका उबलता हुआ पानी और भाप ले लेना तो बहुत अच्छा आपको लाभ मिलेगा। उसका दूसरा है ये जो हमारे यहाँ रखी है इक्विपमेंट, ये पानी लिया है, गुनगुना पानी, और आद में अंदर जो है ये सेंधा नमक थोड़ा डाल के ऐसे पानी, पहले ये उसको कप में नमक पानी में डाल के एक बार डिज़ोल्व हो जाने देना, ये उसके नहीं उबला और ये कण जा, जाएंगे नाक में तो तकलीफ है, फिर वो पानी अंदर डाल देना, तो ये मिल गया बराबर। अभी इसको ऐसे हमारी नथुनी जो है वो डाई बाई चलती रहती है। तो अभी देखिए मैं यहाँ करूँ ऐसे चल रही है सांस, यहाँ पकड़ूंगा नहीं आता, जोर करना पड़ता है, मतलब ये मेरी नथुनी खुली है, इससे सांस अभी चल रहा है। कभी ये चलता है, कभी ऐसे एक डेढ़ घंटे में बदलता रहता है। तो ये जो है ये पकड़ के जहाँ खुली नथुनी है उसको ये यहाँ पर हम टिकाएंगे इस तरह से, और मस्तिष्क ऐसे एकदम ऐसे नीचे, और फिर आहिस्ता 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 इसको ये ऐसे लेवल करके ये ना नथुनी से पानी जाएगा, ये सब फिर घूम के ये इससे बाहर निकल जाएगा। एक दफ़े ये हो गया, फिर ये बाजू से वो बाजू, इससे तो कितने लाभ है क्या बताएं। सब तरह की, अभी ऐसे नाक में कफ कायम रहता है, पानी गलता रहता है, निकलता रहता है, ये सब के लिए ये जो है वो एक बहुत ही अच्छा इलाज है। अभी इसमें एक बात है कि आप ये देखिए कि इसके बाद नाक को ज़रा साफ कर लीजिए। ये रात को जो घी डालना है तभी भी तकिया बड़ा लेके एकदम उल्टा ऐसे होना चाहिए, और ये दो दो बूंद डाल के आहिस्ता थोड़ी देर पड़े रहिए ताकि घी पूरा मस्तिष्क में उतरे। इसको हम खींचने जाएंगे ज़ोर से तो क्या होगा, ये इधर से नीचे उतरेगा तो गले में आ जाएगा, तो इसका फ़ायदा होगा नहीं। तो ये सब अभी ये बाज़ार में ऐसे रेडीमेड मिलते हैं, ये तो प्लास्टिक का है लेकिन पोर्सिलिन के अच्छे मिलते हैं, तो ये ज़रा पोर्टेबल है और आसान है। ये जो है वो बड़े हैं और एकदम रोज़ करते हैं उनको, ये एक बार ले लिया तो चलता रहता है, इसलिए अच्छा है। नाक की केयर यानी अपने मस्तिष्क की, हमारे इंद्रियों की और हमारे बाकी सब व्यवहार की केयर है, और मतलब है उसका देखभाल है, तो ये बराबर करते रहिए।